अपलती की शौट वीडियो में आपका स्वागत करता हूं तो आज का पहला प्रसन आपके सामने है feat प्रोटेम स्पीकर का कारियों क्या है प्रस नमबर एक प्रोटेम स्पीकर का कारियों क्या है देखो प्रोटेम स्पीकर होता कौन है पहले उससे को हम थोड़ा समझेंगे होता क्या है जब आप लोगसभा के लिए बोटिंग करते हो तो उस टाम आपके पास टोटल नमबर कित इस प्रचप काम क्या है याद रखना इसको चुना जाता है यह अधिकतर के सो में क्या देखा गया है कि यहाँ पे जो senior होगा age-wise जो senior रहेगा उसी को यह protein speaker बनाते है clear है यह आपके पास याद रखना इसको हम temporary chairman भी बोल सकते है या फिर और स्थाई speaker या अधिक्स भी कहा जाता है इसको देखो इसका काम एक ही है याद रखना इसका काम एक ही है यह कोई भी उल्टे सिधे काम नहीं करेगा बस इसका काम क्या है इस house के लिए permanent speaker देना यह तो temporary था ना इसका काम क्या है इस house के लिए एक permanent speaker के लिए जितना भी काम कास इसको करना पड़ेगा वो सारा यह करेगा clear है यह चीज़े तो यहां पर आपके पास options देखने हैं हमने की कौन-कौन से है इसमें पहला option आपके पास क्या था क्या adx की अनुपस्तिती में यह सदन को संबोधित करता है भाई ऐसा बिल्कुल भी नहीं है जब adx नहीं होगा अदx जब absent रहेगा उस टाम आपके पास dipty speaker काम करता है पर यह काम नहीं करता है तो यह option आपका गलत है सदन में कारवाई यह भाई कोई आपके पास न्याइक अधिकारी नहीं है कि जो आपके पास सदन की कारवाई करेगा कुछ भी इस तरह से कोई भी कारवाई नहीं करेगा, क्या यह सदन में सदस्यों की चुनाबी समंदित जांच करेगा, नहीं भई, यह कोई जांच इस तरह की कोई भी, जो घटनाएं हैं, वो इससे समंदित नहीं है, नेक्स आपके पास कहता बोला यह सदस्यों को सपत भई याद रखना जो 545 सदस्यों बैठे होते हैं उनको यह आपके पास सपत दिलाता है प्लस आपके पास बोला जाता है कि एक नीमित अधिक्स चुनता है क्लेर है कि मालग इस हाउस के लिए एक पर्मनेंट चेर्मेन या पर्मनेंट स्पीकर चुनना ही इसका काम है नेक्स आपके पास क्या था कौशन नमबर टू बोला गया क्लेरा चीजे देखो होता क्या है अधिक्स का क्या होता है अधिक्स का क्या होता है यह भी हम जानते है नहीं इन यह शारी चीजे आपके आरस मैंड बोला जाएक्स जे regular classes में attend करें अच्छे तरीके से शेक्षिये अध्यक्स का काम किया है एक voting करवाना जो भी लाता है बिल को एक voting करवाना और उसको final करना कि भाई क्या इंश हाूस के पास हो रहा है य blindly वो सारा आपके पास काम किसा होता है अध्यक्स का unique बनाता है और उस पैनल में जो आपके पास एक मेंबर होगा उसी को यहां पर अपॉइंट करके जाएगा अधेक्स की मेरे जाने के बाद या उपादेक्स भी नहीं होंगे तो उसके जाने के बाद आप नैसे कोई एक विक्ती यहां पर काम करेगा वो आपके पास फिरी डिस्क्राइब रहता है स्पीकर के द्वारा तो next आपके पास question क्या था बोला गया question number 4 question number 4 आपके पास था निमलिकित मैसे कौन सा कानून तीन स्थरियो पंचाइती राज बिवस्ता को संबधानिक दर्जा देता है clear चीजे पहला question आपके इस कानूसर बताने से पहले मैं आपसे question पूशन पूशन चाओंगा बोला गया यह जो पंचाइती राज बिवस्ता ह यह कौन सी अंसूची मैं दी गई है प्लीस comment मैं अपना अंसर दीजे नेक्स question देखो इसका option क्या था बोला क्या आपके पास कौन सा संबधान संसोदन हुआ जिसके तहत इसको संबधानिक दर्जा दियागा संबधानिक दर्जा का मतलब क्या था आप सबको पताए कि हमारी पंचायत बनाए गे थी भारत में तो बोला जाता है यह तो 1900 नाशट से ही काम चल रहा था यह पर पहले संबधान में यह चीज़े नहीं लिखी थी कि नहीं एक पंचायत होने चाहिए जैसे पढ़ते है अंशेद नंबर 52 के तहरे देश का एक राश्टा पती होना चाहिए तो पहले ऐसा नहीं लिखा गया था कि अंशेद नंबर इसके according पंचायती राज होने चाहिए तो यहाँ पर वो ही पूछ रहा है कि अब तो हमें पता है कि ऐसा है एक अंशेद बोलता है अंशेद नंबर 243 आपके पास ऐसा कहता है 243 के बहुत सारे आपके पास clause कहते हैं क पंचायती राज सिस्टम होने चाहिए इंडिया में तो यहाँ पर बोले जा रहा है यह जो 243 संबिदान में जगा दी पंचायती राज को यह कब दी गई है यह question का मतलब था तो याद रखना 233 संबिदान सुसोदन 1993 में यह जो हमारे पास topic था पंचायती राज सिस्टम उसको संबिदानिक दर्जा दिया गया तो option number जो B था question number 4 का right answer था next आपके पास क्या था बोला गया जवाहार लाल नहरू ने जवाहार लाल नहरू के साथ जम्मू समझोते पर हस्ताक्सर किस ने किये थे यह आपके पास अच्छा question है बोला जाता है कि एक आपके पास agreement था वो आपके पास जम्मू और कश्मीर जो आपके पास एक प्रांत है हमारा उत्री भारत का जो हिस्सा है उसके regarding आपके पास एक समझोता था इसके उपर हस्ताक्सर कौन करता है याद रखना नाम थ 26 अक्तूबर 1947 इस समझोते के अंसार क्या सरते रखे गई थी हरी शिंग के द्वारा बोला गया हम भारत में सामिल होते हैं पर हमारा एक अलग संभिदान होगा और अगर इंडिया चाहेगी तो इंडियों को तीन क्षेतर में छूट दी जाएगी कि इंडिया का constitution केबल यहा यहां पे अपना implement कर सकता है और एक आपके पास last क्या था defense यह जो आपके पास सेना विवस्ता है उसको यहां पे स्थापित कर सकता है उसके इलावा अगर कोई भी काम इंडिया के constitution को करना होगा तो पहले जम्मू और कश्मीर लेजिसलेचर की आपके पास अनुमती लेने पड़ेगी तभी आपके पास ऐसा होगा तो मतलब सिंपल सी बात क्या हो रही है एक agreement बना था जब हमारे पास जम्मू और कश्मीर के जो आपके पास रियासत के राजा थी हरी सिंग वो पहले ना इंडिया की तरफ आ रहे थे ना पाकिस्तान की तरफ आ रहे थे इसके क्लासे में पढ़ चुके हैं बस आपके लिए अंसर क्या था हरी सिंग के साथ एक समझोता हुआ था कब वो था 26 अक्तोबर 1947 नेक्स आपके पास क्या था बोले गया प्रिवेंटिव डिटेंशन नजरवंदी का अर्थ क्या है नजरवंदी का अर्थ क्या है पहले इसका option प option number B पूछ तास के बिना ही हिरासत में लेना इसका क्या अजंडा रहता है ऐसा काम करने का अजंडा क्या रहता है याद रखना इसका अजंडा क्या रहता है प्रिवेंटिव डिटेंशन का अजंडा क्या रहता है अपराद से पहले ही अपरादी को अपराद करने से पहले ही रोक लेना अभी उसने प्लान किया था कि बही मैं दिल्ली में बंब गराने वाला हूँ पर हमारी जो खुफी अजन्सी खुफी अजन्सी ऐसा पता लगा लेती कि नहीं ऐसा होने बाला है तो वो चुप चाप जाके उस परसंस को टार्गेट करती है उसको बिना कुछ बताए उसको अपनी कस्टडी में ले लेती है तो वो ही आपके पास क्या है प्रिवेंटिव डिटेंशन अभी अपराध होने बाला था पर उसको पहले ही रोक दिया गया प्रिवेंटिव डिटेंशन की देखो human rights आपको पता है सबसे बड़ा topic बनता है बोलो जाता है human rights के उपर आपके पास जो united nation था united nation ने एक अपना document त्यार करा और बोलो जाता है उसमें लगबग 500 से उपर human rights लिखे गए कि मतलब ये जो है ये मानव हमें पता है 10 दिसंबर 1948 को united nation ने declaration on human इस तरह से अपना concept दिया या फिर आपके पास एक document ट्यार किया जिसमें human rights की बात हो रही थी लगबग 500 से जादा आपके पास उसमें rights की बात करेगी थी जो की एक समान या जो एक समान्य तोर पे जो आपके पास 10 दिसंबर को मानव अधिकार दिवस celebrate किया जाता है तो आप से question क्या बनता है बोला जाता है कि भया अगर हम बात करें human right days की तो human right day हर 10 दिसंबर को ये 10 दिसंबर को celebrate किया जाता है अच्छा आप सब के लिए एक छोटा सा question एक और बोला गया जो भारत में मद्दाता दिवस है वो कब मनाया जाता है प्लीज से उसको comment box में पका answer के रूप में लिखे तो ये एक और message सब के लिए देखो यहाँ पर जितने भी हम question discuss कर रहे है वो जो हम regular classes में पढ़ते हैं उससे अलग है तो सब का काम क्या बनता है इन सबरी चीज़ों को हाना डंक से पढ़ते चलो next क्या था article number 356 क्या है देखो article number 356 की बात करें क्या बोला वो कोई राष्ट्य अपातकाल है राष्ट्य अपातकाल क्या मनलब national emergency है नहीं भाई वो national emergency नहीं है क्या बोला वो राष्ट्रपति शासन है क्या वो बितिय अपातकाल है तो याद रखना जो हमारे पास राष्ट्रपति शासन है या प्रेसिडेंट रूल है वो ही आपके पास article number 356 है तो इसका जो बिल्कुल राइट अंसर है और बिल्कुल राइट अंसर है तो याद रखो article number 356 आपके पास क्या कहलाता है राष्ट्रपति शासन और इसके अंसार होता क्या है जब किसी राज्य में कोई दिक्कत आ जाती है एक particularly area में कोई परिशानी आ जाती कोई मतलब terrorism attack हो जाता है तो पूरे इंडिया को कोई दिक्कत देने की बात नहीं है तो यहाँ पर एक ही state को बहाँ पर president rule के according रखा जाता है तो वो आपके पास article number 356 था next आपके पास क्या था राष्ट्रपति शासन पहली बार किस राज्यों में start किया गया देखो president rule की बात करी जा रही है याद रखना president rule अलग है president rule आपके पास किस article के तहत लगता है 356 और एक आपके पास चलता है national emergency वो आपके पास किस के अनुसार आपके पास emergency लगती article number 352 तो यहाँ पर आपके बस बिल्कुल सही जो answer था पहली बार किस राज्यों में लगा याद रखना पंजाव next question के तरफ move करो बोला गया question number 10 आपके पास था रास्ट्य अपातकाल को सदन में किस बहुमत से पास करवाना अवर्शिक है national emergency अभी हमना बात करी किस article के तहत आपके पास national emergency बताई जाती है article number 352 आप सब के लिए question article number 352 का आज तक कितनी बार यूज किया है please अपना answer comment box में जिरूर लिखे तो यहाँ पर बोला गया 352 अंशिर के तहर national emergency लगाई जाती है पर आप सब को पता है national emergency लगाई तो जाती है तो बोल जाता है यह कितने बहुमत से किस बहुमत से पास होती है बोला क्या है यह साधारन बहुमत से पास होगी या पूर्ण बहुमत से पास होगी या special majority या बिशिस्ट बहुमत से पास होगी तो याद रखना या special majority special majority के मनला होता है 2 बटे 3 दो बटे तीन यहां पर बोट होने चाहिए अगर लोगसभा से चल रहा है तो लोगसभा का जो वहां पर कुल सदस्चों की संक्या है उसका दो बटा तीन करो इतने बोट अगर इसको मिल जाते हैं तो यह पास है अदरवाइस यह कैंसल कर दी जाएगी जो आपके पास संबлись साथा यह कोशन आपके पास पूछा जा रहा है शिक्षा की सुची से सम्मोंधित और दाशें सइवरमें आपके पास चलता है नेक्स आपके पास इंपॉर्टेन कोशन था बो लह गया एक आपके पास पार्टी थी पार्टी का नाम था सुबतानतरता पाटी यह सुतंतर पार्टी की बात कर जाते हैं इसके फाउंडर कौन थे याद रखता है सी राजा को अपाल जारी नेक्स कोशन की तरफ मूव करो भासरकार की और से राज्यों को हस्तांतरित कियेगे संसादनों को बैध्यानिक कहा जाता है यदी बे देखो कौशन को डंग से पढ़ोगे तभी आपको ये कौशन से बिलकुल सही लगेगा तभी आप इसको सही अटम्ट कर पाओगे ये बोला जा रहा है जो राज्यों के लिए संसादन दिये जाते हैं उस चिसको सैचुरेटी कहा जाता है पर सैचुरेटी कब कहा जाएगा य बैध्यानिक कब कहा जाता है ये आपको बताना है क्या बोला जाता है जब ये योजना योग की सफारिस पर हो कि जब आपके पास संसादन जो वो योजना योग की द्वारा दिये गयो हो नहीं ऐसा नहीं होता है याद रखना जब भी हमारे पास इस तरह का कोशन आता है त पिर विध्यानिक हाना next आपके पास कैया था important question था इंपॉर्टेंट्ट listen भईया most important question था यह一番 है बहुत नागालेंड की दूसेंड जिला कोंसा इस्टिंग resin song डिस्टिक बोला जाता है यह नागालेंड का और लिता है this is the जात जातऊ फुरूरा की इनागा को आई को नék कि सुनाो जाता है यह जो जाता है जो हो ऑक कि बात कर रहा है इनागा लएंड का सब्से काूप ऑर बोलो जाता है यह सबसे बेक वैकवर्ड यहां फ्थ मतलब किहां ट्रैवी एफ जनजाती दी सिस्टम मं तो बोला जाता है यहाँ पे जो विजान सहबमें member बैठे होते है इनको कौन चुनता है याद रखना इनको कौन चुनता है क्षेतरी पर्षड या regional council पूरे भारत में पांच क्षेतरी पर्षड हैं ڈपॉर्टन्ट कόσन देखो… और क्षित्री पर्षद को इसके दोअगी स्थापित किया जाता है। इनका अध्यत्यक्स कोई होता है गृह मंत्री होता है तो बोल जाते है जो आपके पास एक क्षित्री परश्द बनाई जाती है वो आपके पास गाम करेगी क्योंकि भार सरकार क्या चाहेगी कि नहीं, यह जो आपके पास backward area है, उसको अपने समाज में जगा मिलनी चाहिए, उसका विकास होना चाहिए, इस चीज के लिए आपके पास यहाँ पे क्या किया जाता है, कि क्षेतरी परसद यहाँ पे voting करती है, यहाँ की जनता को यह अधिकार नहीं है, यहाँ पे क्षेतरी hills की बात करूँ, यह आपके पास इसमें है, borderland district की बात करूँ, उसके बात आपके पास था, काबडी, anglong district की बात करूँ, तो यह भी आपके पास आधिवाशी क्षेतरों मैं से एक है, असम के, next, UPSC के सरदस्यों को किसके दौरा हटाया जा सकता है, यह थोड़ी से mistake है, यह यहाँ पर देख लेना, UPSC के सरदस्यों को किसके दौरा हटाया जा सकता है, तो यहाँ रखना, UPSC को persons को चुनता भी कौन है, president हाना, और इसको हटा भी कौन सकता है, president, तो यहाँ पर देखो, जहाँ पर राश्टरपती है, वो आपके पास सही answer है, यहाँ रखना, Supreme Court की ज उसकी जांच के लिए बेजा जा सकता है, कि नहीं, इस बिल की पूरी जांच करो, क्या, इसमें कोई problems तो नहीं, कोई दिक्कते तो नहीं आरी, तो बोल जाता है, यह कब बेजा जा सकता है, पहली reading में है, second reading में है, तीसरी reading में है, यह अधेक्स के कहने पर कभी भी, इसका जो बिल्कुल सही answer है, याद रखना, अधेक्स के कहने पर, जब speaker बोल देगा ना, तब वो कभी भी बेजा जा सकता है, जहें, वो पहले reading हो, हाँ जी, पहले reading में क्या होता है, जब आपके बास bill आता है, तो पहले reading में क्या होता है, उसको publish करा जाता है, हना सब को बताया जाता है, यह इस तरह का bill है, दूसरी reading में क्या होता है, संसोधन क्या जाता है, तिसरी reading में क्या होता है, फाइनल रिजल्ट निकाला जाता है, पास है, फेल है, यह चीज़ बताई जाती है, तो यह सारी चीज़े हम पहले video में discuss कर चुके है, नेक्स आपके पास क्या था, वो लग है संभिदान में चुनाब परनाली कहां से लीग गई है देखो हमारे इंडिन कॉंसिटिशन में आपके पास क्या है हमारे पास सबसे अच्छा दिकार क्या है कि यहां पे जो भी परसंस बैठा होगा उस चीज़ को उसको यहां पे हमारे दवारा चुना जाता है तो उस चीज़ के लिए चुनाब परनाली सामने आती है वहले यह कहां से लीग गई है याद रखना United Kingdom स्टेट पब्लिक सर्विस क्मिशन याद रखना गवर्नर किस के दवारा निक्त किया जाएंगे यह इंपोर्टन है गवर्नर राज्यपाल सारी चीज़े हम बिल्कुल डिटेल में पढ़ चुके हमने रेगलर ग्लासेस में नेक्स्ट आपके पास क्वेशन था UPSC यह संग लोग सबाग किस सदस्टों के निक्ति किसके दवारा की जाती है आपके पास C आपके पास प्रेसिडेंट याद रखना कि जो UPSC है UPSC के जितने भी पसंस होते हैं वो प्रेसिडेंट के दवारा चुने जाते हैं और जो State PSC है या राजे का लोग सेबा या राजे का जो लोग सेबा आयोग है उसके जो सदस्टों वो राजेपाल के दवारा चुने जाते हैं तो यह सबसे इंपॉर्टेंट आपके पास कुछ कुशन थे आज के लिए काफी हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थेंक्यू धन्यवाद